हेलो दोस्तों, we are going to discuss another very important topic that is chromatography दोस्तों, chromatography जो है हमारा biochemistry में और हमारा advanced diagnostic technique में, biology में यूज होता है chromatography दोस्तों, chromatography में होता है, color graphism में होता है, representing दोस्तों, जो हमारा chromatography है, एक प्रकार के हमारा technique है जो कि किसी हमारे mixture sample है, उसमें से specific molecules को, different molecules को separate करने के लिए यूज किया जाता है, या यूज करते हैं, दोस्तों, these molecules इन प्रोटीन है, amino acids है, lipids है, cargo hydrates है और vitamins हैं, दोस्तों, these molecules can be separated by any of the following properties उसके और property के basis पे हम इसे क्या करते हैं, separate करते हैं, molecular size के बेस पे, weight के, charge के बेस पे, affinity के बेस पे, absorption property के बेस पे, solubility के बेस पे दोस्तों, अब हम समझते हैं, principle of chromatography, दोस्तों, जो chromatography के principle होता है, नियुक्त हैं, इसे मेंस दोफेज यूज होते हैं, separation के लिए, mobile phase और neutrality phase, दोस्तों, जो mobile phase हमारा है, यह हमारा moving phase फ्रिटीक भी بोलता है, Shanghai, mobile phase को moving phase, and newspaper phase को बोलते है, fix phase, दोस्तों, जो mobile phase है, हमारा liquid होता है, लिक्विट सॉल्वेंट होता है और हमारे सेंपल को मुविंग कराते हैं इस सेंपल की द्वारा हम कोई सेंपल है दोस्तों जो हमारे सेंपल को सेंपल को सेप्रेट करते हैं दोस्तों हमारा जो और इसके बीच में इंट्रेक्शन होता है हैं और हमारे सेंपल के मॉलेक्लत हैं वह क्या करेंगे सेप्रेट हो जाते हैं अगर हमारे मुवाइल की ज़्युप च्राष समें को आग micron mobility जधा है तो लेस्थ मुबाइल फेज मारा क्या क्रिया ओड qui करेगा दोस्तों अब classification of chromatography दोस्तों जो हमारा chromatography 3 वे classification ग्यार है first हमारा है partition metallography partition chromatography के जो हमारे सब classify है है और paper chromatography paper chromatography इसके वाद घ्यrr climateography और gas liquid chromatography पेपर क्रोमेटोग्राफी थीन लेयर क्रोमेटोग्राफी और गैस लिक्विट क्रोमेटोग्राफी यह पार्टिशन क्रोमेटोग्राफी को तीन टाइप में पहले दिवाइड गया है पेपर क्रोमेटोग्राफी थीन लेयर क्रोमेटोग्राफी और गैस लिक्विट क्रोमे करमेट़ीत सेचंद देखते हैं च्छिछ क्लासिफिकेशन नहें है उसको धाल कर्मेट़ीन a बाइबूभी को दोस्तों अब हम सुनाव पाटिशन करो मेटोग्रफी कि इस टाइप के के राधी अगर हमारे मिक्स्टर के मिक्स्टर के हमारे सालुशन है ओसे हम सेप्रेट करेंगे इस स्यंकरोपीज ऑस तूर्ग झ今日 तेफिए उप schlim boy लगत Déफेटीय हूं अब पर संपल् इसमें हम पेपर के थू जो हमारे सैंपल की मॉलेकुल से है। इसे हम सेपलेट करते हैं पेपर पर इसलिए हम पेपर करते हैं क्योंकि इसमें पेपर का यूज करते हैं। दोस्तों अब हम देखें कि इसका principle क्या है दोस्तों principle में हमारे इसके जो components होते हैं paper solid solution और sample तो जो paper है जिसे पर हम sample के component को separate होते हैं जिसे मलव जिसे पर sample के जो हमारे component हो separate होते हैं पर हो गया जिसकी हें बारा हम्हीं separate होता जिसकी दरहने ह 머 रहे हमारा स्पराइब हो गया और रहने संपल जिसको हमको separate करवाना है डिपरेट डिफरेट कंपोनेंट में मों अरो गैंक दोस्तो सकते हैं जो प्रेपर होताय यह पिपर हमारा इуб फेज्छ Coke हमारा है मुबाइल फेज है मुबाइल फेज जो हमारा होता है लिक्ट होता है और पेपर जो हमारा है सॉलिड होता है दोस्तों अब जो हम सेंपल के सेंपल के कॉर्डिंग Sempre के According दिफेंट–डिफेंट टाइप्स के Paper होते हैं Choose करते हैं हम और डिफेंट–डिफेंट डिफेंट टाइप की रॉफर चूजर करते हैं According to simple कीम्स टाइप का हमारे सेंपल है उस टाइप का हम पेपर यूज करेंगे और उसरी टाइप कीम्स बफर यूज करेंगे करते हिए जैसे कि हमारे जो आउट कमरें हो। हो आए है वह प्रापर ही हाया दोस्तों पेपर प्रो मैटो गराफी जो हमारा यूज करते हैं के टीफ recommend टाय के पय और जो होते हैं इसम्पल पेपर इस वा टमेन पेपर होता है उनके पोरिंगत बेस में अलग अलग मोडिफाइपि करें जो हमारे simple paper हैं उसे modify किया गया है जिसमें हमारे hydrophobic paper होते हैं हाइड़ोफभी paper होते हैं दोस्तों जो हमारा अब हम देखेंगे कि paper chromatography जो हमारा है पेपर क्रोमेटोग्राफि में इसमें जो हम प्रिपेर कर रहे हैं उसे हम प्रिपेर कैसे करते हैं इस दोस्तों प्रिपेर करने के लिए सबसे पहले हम एक पेज लेंगे पेपर लेंगे पेपर लेकर के उसमें हम वन सेंटी मीटर नीचे मार्किंग करेंगे पैंसिल से Pencil से Marking करने के बाद हम उपर भी hit mark करेंगे Pencil के थ्रू Pencil से Mark ने के बाद फिर हम क्या करेंगो उस पर हम Sample Load ow पहले उंद्ट dos प्रिपेर किया पहले प्रिपेर करना इस हो गया हमारा सद्रणदी फैज अब मोबाईल rehell फो दोस्तो करने के लिए हमें butanol लेना है acid acid लेना है और distilled water लेना है four is to one is to five की ratio में हमें लेना है अगर हम 4 ml ले रहे हैं यह व्यूटे नोल 21 ml लेंगे acid acid और 5 ml लेंगे distilled water इसी के ratio में हमें mobile phase बनाना है mobile phase बनाने के बाद इसे हम क्या करेंगे जो हमारा यह chamber चाबड है क्रमाटग्राफिक चैमबर उस सेंब्ल हमारे गौप स़ेंगे जो हमारे वाल वेज़यक्न में ने जो बनाया उसे ले कि थो उस् controlling कर देगे ऐसा लटका आहेंगा जो नीचे वाला हमारा पार्ट और होगो होगोा यह ओर उसमारा मोबाइल Fr कि आधकने-मारा क्या होपर से हम क्वीच में क्या होता है जो घॉत जो से हमारा कईपलरी अक्सन की थूativo जो देफ्रें टाइब से क्या किरेंगे मोव करेंगे कि थूब हमारे मोईल फीज हो गाने वाद उसे क्या करेंग लगा दोस्तों इसके बाध क्या होगा जिब लास्ट में हम लोग अग्सक्स फर्वार्ट पर मार्किंग हैं जो तो वहां तक हमारा सेंपल हो गया वहां पे जो हमारा कैपिलरी एक्षन के तुरू अगर हो रहा है वहां तक अगर गीला हो गया है वेट हो गया है तो उसे हम क्या करेंगे जो हमारा पेपर है उसे हम पेपर को निकाल लेंगे बाहर बाहर निकालने के बाद इसके बाद हम रिटार्डेशन फैक्टर मिजर करेंगे रिटार्डेशन फैक्टर हम कैसे मिजर करते हैं जो हमारा इस नहीं फैस था उसे हम बाहर निकाल लिया बाहर निकाले जो हमारा जिस हमको हम को निकालना है आरहा हैं इसलोक को मेजर करेंगे जहां से नोड लोड किया थे हुझत थैंपर करेंगे और स्कीपार निकल जाएगी उस स्पेस्पिक तो मORनकीकूस की अरफ बाइनों बैलवल निकलेगी अगर हमारे उसकी पाइड में मोना जो है तो उसकी बैलव निकालेनगे तो उसकी डिहर करना पड़ेगाों ते एसलिए मिजर करने भाग फिर उसे ही पूरा जिन्वारा हमारे सॉलीर्ड डिस्टेंस किया है उसका फिर उसको हम डिवाइड करके नीकालेंगे डिफरट अथ के मृफ्य कि उसके होते हैं दोस्तो फिर इसका जो हमारा आंसर आता है उसके एक से ज़्यादा नहीं होना चाहिए च्युर्ट आ कि ग्लासिफाई किया गया है तू टाइप में पहला सिंगल डाइमेंशन क्रोमेटोग्राफी हो गया और दूसरा हो गया डबल डाइमेंशन क्रोमेटोग्राफी दोस्तों जो हमारा सिंगल डाइमेंशन क्रोमेटोग्राफी है जो सिंगल डाइमेंशन क्रोमेटोग्राफी है यह हमारा क्या होता है जो हमारा solvent है वो migrate करेगा सिर्फ एक ही डारेक्शन में जो इसको बोलते हैं हम single dimension chromatography जो हमारा इसे हम upward में ही जो एक डारेक्शन में upward की side में अगर move कर रहा है उसे हम ascending chromatography बोलते हैं and migrate to downward known as descending और नीचे के तरह अगर हमारा move कर रहा है उसे हम बोलेंगे descending chromatography दोस्तों जैसे structure में देख लो यह हमारा हो गया ascending chromatography यह हमारा हो गया descending chromatography लेकिन दोस्तों जो आपने अभी paper chromatography पढ़ रहे हो single dimension paper chromatography है उसका example यह ही है लेकिन दोस्तों जो हमारा ascending chromatography है इसका example यह हमारा diagram हो गया और जो हमारा descending chromatography है इसका diagram हो गया तो दोस्तों इसकी अलामा other types के भी हमारे होते हैं जो होते हैं जो हमारे इसके different types के हमारे जो होते हैं इसमें हमारे जैसे हो गया ascending descending chromatography जो हमारे is schmont दिलेंगतोग्राफिश फिरत डरीचन में पॉर्ड जाये फिर हमारा हम आसी से पहल हो गया कर जूबल में में देखलो में मैं मारा जैसे हो गया से क्रोमेटोग्राफिश हो गया एक साइट से गया फिर वहां से रखने के पैट्री स्की मारा क्या है मुवाइल स상을 करेंगा हो से हमारे सेंपल को मूव करेगा एरांड तरफ चारो तरफ हमारा एरांड करेगा उसे चारो तरफ हमारा क्या करेगा उसे मूव कराएगा क्या थूरू मुव कराएगा उसकी बाद हम क्या करें उसे निकाल करें को उसका भी मेजर हम करेंग जैसे उसका कर रहे थे दोस्तों अब अप्लीकेसान दिखेंगे किया है। करने के लिए कल्म है सेप्रेशन हैं कि अबनुदा अब इंटिप्रोध ब्रॉटिय। एंटिबोडिटीच प्रोटेन इटीछी इडिटेफिकेशन आफ ड्रॉक्स ड्रॉक्स करने के लिए अज़िटेफिकेशन आप इंप्यूर्टीज मेटा बोली मेना बोलाइट्स ऑफ ड्रक्स इन ब्लड और यूरिन में एडवांटेज क्या है पेपर क्रुमाटोग्राफी का सिंपल होता है रैपिड जल्दीज हो जाता है इनेक्स्पेंसिव है एक्सिलेंट है व्यूस्टिज पॉवर भी है अहीं हो आप लोगों समझन है होगा अगर ना समझन में आया होगा तो आप लोग कमेंट अके पूछने आ पूछना ऐको बता दिया जाएगा तके अच्छा वात्यों के सेकिति में का 50 एर आ दोस्तों कमेंट ही